हाय फ्रेंड्स, मैं पुष्पा राजपूत आप सबका अपनी चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज मैं लेके आई हूँ murmuriya recipe, जो हम लोग जब छोटे थे ना तो बहुत ही खाया करते थे और स्कूल जाया करते थे। तो पहले तो ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं मिलता था खाने को, और जब गांव में मेला वगैरह लगता था या हम कॉलेज वगैरह जाते थे तो मुरमुरिया के लड्डू या फिर मुरमुरिया की पपड़ी, खास करके यही सब चीज़ें मिला करती थी खाने में, और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती थी। तो अभी सर्दी का चल रहा सीज़न, और जैसे कि आपको मालूम होगा कि अभी आ रही है मकर संक्रांति, तो हमारे यहाँ बुंदेलखंड में खास करके कुछ बने या ना बने पर मुरमुरिया के लड्डू अवश्य ही बनते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना फ्रेंड्स आज इसकी रेसिपी बना करके आप पर शेयर करूं। तो आज मैंने लिया हुआ है लाही, और ये बहुत ही कम सामान में और बहुत ही कम पैसे में बन करके बहुत सारे तैयार हो जाते हैं। तो जैसे कि ये बहुत सस्ता भी आता है मुरमुरिया का पैकेट, तो एक पैकेट में आप चाहें तो पूरे परिवार के लिए लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं या इसकी पपड़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आज इसकी पपड़ी बना करके दिखाऊंगी। तो उसके लिए मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम गुड़ और मैंने एक कटोरा भर के लिया हुआ है लाई। तो फ्रेंड्स मैंने क्या किया, डाल दिया गुड़ को कढ़ाई में, और आपको इसी तरह से गुड़ को बराबर चलाते रहना है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। आप चाहें तो इसमें ज़रा सा हाफ चम्मच का छोटी वाली थोड़ा सा घी डाल सकते हैं यदि आपको डालना है तो। और मैंने कुछ भी नहीं डाला है, मैंने सीधे गुड़ को डाल दिया है और आंच को रखा है मैंने स्लो। और आप जैसे कि वीडियो में देख पा रहे होंगे कि मैंने धीरे धीरे इसमें चलाती जा रही हूँ और ये अपने आप से ही मेल्ट होता जा रहा है। तो गैस को आपको एकदम स्लो ही रखना है और जिस बर्तन में आप बनाएं वो थोड़ा बर्तन आपका भारी होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि ये बहुत जल्दी नीचे से जलने लगता है। तो यदि आपका गुड़ डार्क कलर का है तो आपकी डार्क कलर की पपड़ी बन के तैयार होगी, और यदि आपका गुड़ लाइट कलर का है तो ये लाइट कलर की बन के तैयार होगी। तो जैसे कि आप मेरे वीडियो में देख पा रहे हैं कि मैंने ये डार्क कलर का गुड़ लिया हुआ जो शुद्ध देसी है, और मार्केट में भी कई तरह के गुड़ मिलते हैं जो कम वाइट भी होता है, थोड़ा ज़्यादा वाइट भी होता है और थोड़ा डार्क भी कम होता है, ज़्यादा भी होता है। तो ये मेरा मीडियम गुड़ है। तो आप जैसे कि देख पा रहे हो कि गुड़ हमारा अच्छे से एकदम मेल्ट हो चुका है, और आप चाहें तो इसको पानी में डाल करके चेक भी कर सकते हैं कि ये हमारा बनने के लायक हुआ है कि नहीं। अभी मैं दिखाऊंगी इसमें। तो फ्रेंड्स यदि आप मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपके पास जो मेरे वीडियो हो वो पहुंच सकें और आप इस रेसिपी को बना करके तैयार कर सकें। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड पर शेयर ज़रूर करें और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिए। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि गुड़ हमारा एकदम हो चुका है मेल्ट, और यदि आपको इसमें और भी ज़्यादा टेस्ट लाना तो आप इसमें ज़रा सा सौंठ भी डाल सकते हैं। फिलहाल मैंने नहीं डाला क्योंकि मुरमुरिया आपने खाई होगी तो उसमें कुछ भी नहीं डाला जाता है, बस खाली गुड़ डालते हैं। तो ये देखिए गुड़ हमारा हो चुका है तैयार। अब हम इसमें डाल देंगे अपने सारे लाई। लाई को मैंने क्या किया था, थोड़ा सा हल्का सा ऐसी सादा कढ़ाई में धीमे आंच में इसको चला लिया था। और यदि आपने नया पैकेट लिया है तो वो वैसे ही ऑलरेडी अच्छा क्रिस्पी रहता है। आप चाहें तो ऐसे ही डाल सकते हैं और आप चाहें तो थोड़ा सा कढ़ाई में इसको चला लें, इससे ये जो थोड़ी बहुत जो नमी होती है ना वो चली जाती है। तो फ्रेंड्स मैंने सारे लाई को पलट दिया है और हम इसको थोड़ा सा और चलाएंगे ताकि सारा गुड़ हमारे लाई में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब हमारा ये बनने के लिए एकदम रेडी हो चुका है और आपको हाथों को बराबर जल्दी जल्दी चलाते रहना है और गैस को आपको एकदम स्लो रखना है, नहीं तो आपका जो गुड़ होगा ना वो बहुत ही ज़्यादा डार्क हो जाएगा और हो सकता है कि वो नीचे से जलने भी लगे। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। एक इसमें मैं सीक्रेट और बताऊंगी, अभी बनी रहिए आप इस वीडियो में, लास्ट में बताऊंगी कि इसमें मैं सीक्रेट कौन सा डालूंगी जिससे आपकी ये जो पपड़ी बनेगी ना बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये बनने के लिए तैयार हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, मैंने लिए छोटी छोटी सी कटोरियाँ, आपके पास जो भी हो कटोरी हो या प्लेट हो, तो मैंने उसमें लगा दी है ज़रा सा घी। घी लगाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं और कोई दिक्कत भी नहीं आती है। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है सारा जो बैटर बन के तैयार हुआ है। अब आप क्या करें, थोड़ा सा हल्का हाथ से इसको कर सकते हैं क्योंकि गुड़ थोड़ा गर्म ज़्यादा होता है। तो मैंने क्या किया, ले लिया एक प्लेन वाला ग्लास और इसके ऊपर इस तरह से आप जैसे कि देख पा रहे होंगे मैंने चला दिया। इससे क्या होगा कि जो हमारी पपड़ी बन के तैयार होगी ना बहुत ही साइन वाली बन के तैयार होगी। तो आपको बस इसी तरह से बना करके तैयार कर लेना है। तो मैं कुछ छोटी कटोरियाँ बनाऊंगी और कुछ मैं बड़ी प्लेट में बना करके दिखाऊंगी। तो मैंने सारी कटोरियों में पहले से ग्रीस करके रखा हुआ था, क्योंकि ये जब बैटर तैयार हो जाता तो आपको टाइम बिल्कुल भी नहीं लगाना, नहीं तो आपका गुड़ क्या होगा ये जल्दी सूख जाएगा और फिर आपका सेप अच्छे से बन के तैयार नहीं होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना बनाते समय। तो आपकी जैसे कि देख पा रहे हो कि आप जब मार्केट से लाते हैं तो छोटे-छोटे से पट्टे मिलते हैं ना, तो मैंने आज अपना दिमाग चलाया तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इसी तरह से बना करके दिखाऊं। तो मैंने इसी तरह से छोटी-छोटी कटोरियाँ ले ली हैं और मैं इसी तरह गिलास से इसको दबा करके गिलास को घुमाते जा रही हूँ। तो ये बहुत ही साइन से बन करके हमारे पट्टे बन के तैयार हो सकते हो गए हैं। तो ये देखिए जो ऊपर को उभरा हुआ था तो मैंने हाथ से थोड़ा सा टैप किया और इसको अच्छे से शेप दे दिया और इसको रख देंगे हम साइड में। ये कुछ ही सेकंड में सेट हो जाते हैं, टाइम नहीं लगता है बिल्कुल, क्योंकि अभी सर्दी का सीजन तो गुड़ बहुत जल्दी जमने लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने अब थोड़ी सी बड़ी प्लेट ले ली है और मैं इसमें भी इसी तरह से थोड़ा सा घी लगाऊंगी और बस इसमें फैला दूंगी। मैंने क्या किया, गैस को थोड़ा सा स्लो रखा है क्योंकि यदि ये हमारा गुड़ ठंडा हो जाएगा ना तो ये तुरंत जम भी जाता है। तो मैंने हल्का सा गैस को स्लो रखा है और बीच बीच में उसको चलाते भी जा रही हूँ ताकि हमारा ये जो बैटर है चिपके ना। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे सारे मुरमुरे बन के एकदम रेडी हो चुके हैं। अब आपको क्या करना, प्लेट को पलटना है और इस तरह से इसको टैप टैप करना है और ये बहुत ही आसानी से देखिए हमारा लैया पट्टा निकल के तैयार हो चुका है। तो मैंने देखिए बड़ी प्लेट में बना के दिखा दिया है और छोटी-छोटी कटोरियों में भी बना के दिखा दिया है। यदि आपको लगे कि आपका पट्टा निकल नहीं रहा तो आप किसी चाकू की मदद से हल्का सा इसको किनारे में लगाएं और बस इसको हाथ से टैप करें और ये निकल जाएगा। देखिए अभी मैं दिखा भी रही हूँ कितने आसानी से ये निकल जा रहा है।
और ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। और ये देखिए, देखने में भी सेब इनके कितने अच्छे लग रहे हैं। आप चाहें तो इसको महीने दो महीने जब तक चाहें अच्छे से कवर करके इसको रख सकते हैं। तो फ्रेंड
और मैंने जैसे पहले भी बताया कि यदि आपको मैं इसमें सीक्रेट बताऊँगी तो सीक्रेट इसमें ये है कि जब आपके ये बन जाए ना कटोरी में तो आपको क्या करना है, इसमें कोकोनट थोड़ा सा डाल देना, इससे आपका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो बस आज की रेसिपी में यही सीक्रेट था, तो बना करके ज़रूर देखें। और बस आज के लिए इतना ही, कल फिर मैं हाजिर होंगी नई रेसिपी के साथ में। जब तक के लिए pushpa की ओर से okay bye bye, see you. और स्वस्थ रहें, मस्त रहें और सर्दी में इसी तरह से नई नई रेसिपी के साथ एंजॉय करते रहें।